नमस्कार, VKB News के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज के हेडलाइंस पर।
चंद्रपुर जिले के ब्रह्मपुरी तालुका के एक लड़के ने मोबाइल पर गाना बजाकर भगाया बाघ को। लड़के ने सूझबूझ से बचाई खुद की ही जान। विदर्भ में सूर्यदेव उगल रहे हैं आग। बुधवार को ब्रह्मपुरी में पारा पैंतालीस दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस पर। और शादी का झांसा देकर लूटने वाले गिरोह का सरगना हुआ गिरफ्तार। गेवराई पुलिस ने दिया कार्रवाई को अंजाम।
और अब खबरें विस्तार से। अब एक हैरान कर देने वाली खबर सामने आ रही है। जी हां, जंगल में मवेशी चराने गए एक लड़के ने मोबाइल पर लगे गाने की मदद से बाघ को भगा देने का एक बेहद ही आश्चर्यजनक मामला सामने आया है। ये मामला है चंद्रपुर जिले के ब्रह्मपुरी तालुका के आवड़ गांव का। पहली नजर में शायद ही ये मामला किसी को सच लगे, लेकिन हकीकत में ठीक ऐसा ही हुआ है। क्या है ये पूरा मामला, आइए देखते हैं।
चंद्रपुर जिले के ब्रह्मपुरी तालुका के आवड़ गांव का रहने वाला गुणवंत लोदे नाम का ये लड़का नौवीं कक्षा में पढ़ता है। अब जब स्कूल की छुट्टियां खत्म हो गई है तो वो अपनी बकरियों को चराने के लिए जंगल में ले गया। वह बकरियों को चराने के लिए छोड़कर झील के किनारे एक पेड़ के नीचे विश्राम करने बैठ गया। जैसे ही वो बोर हो रहा था, उसने गाना सुनने के लिए अपना मोबाइल निकाल लिया। गाने को सिलेक्ट करने के बाद उसने ऊपर देखा तो उसके सामने एक बड़ा सा बाघ नजर आया। ऐसे बाघ किसी को भी दिखाई दे तो उसके नीचे की जमीन खिसक जाती है, लेकिन लड़के ने हिम्मत नहीं हारी। वो बाघ को देखकर खड़ा हो गया। बाघ और लड़का दोनों ही एक दूसरे को देख रहे थे। उसी समय मोबाइल पर चयनित गाना बजने लगा। ये गीत सुनकर बाघ दंग रह गया। कुछ देर तक दंग रह गया बाघ, फिर जंगल की ओर भाग खड़ा हुआ। हालांकि लड़का यही नहीं रुका, बल्कि उसने बाघ का पीछा किया और अपना मोबाइल फोन बाघ की दिशा में फेंक दिया। जंगल में बाघ के गायब होने के बाद लड़के ने घर पर यह संपूर्ण माजरा सुनाया, तब सारे ही आश्चर्यचकित हो गए थे। लेकिन लड़का उस भयावह स्थिति से बच गया। उसकी संतुष्टि परिजनों के चेहरों पर साफ झलक रही थी।
गुणवंतची आहे. गुणवंत शेळ्या राखत होता. शेळ्या राख राखत असल्यामुळे तो अचानक वाघ जवळ आला. आल्यानंतर त्याला काही सुचेना. तो मोबाईल फेकून मारला. मारल्यानंतर आम्ही दोघेही धावत गेलो. गेल्यानंतर बोंबलून उठल्याबरोबर तो वाघ पळाला.
माझे नाव गुणवंत रिक्षनाथ लोळे. मी महाराष्ट्र विद्यालय आवळगाव येथे शिकतो. वर्ग नववीमध्ये आहे. मी शेळ्या चारत असताना.
विदर्भ में सूर्यदेव आग उगल रहे हैं। बुधवार को ब्रह्मपुरी में पारा पैंतालीस दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस पर जा पहुंचा। इसके साथ विदर्भ ही नहीं पूरे विश्व में ब्रह्मपुरी सबसे गर्म शहर रहा।
सूरज की तपिश ब्रह्मपुरी में सबसे अधिक है। इसकी पुष्टि सबसे गर्म ठंडे शहरों की सूची जारी करने वाले एल्डोराडो वेदर डॉट कॉम ने की है। संबंधित वेबसाइट की माने तो गर्मी के मामले में शीर्ष पंद्रह शहरों में विदर्भ के पांच शहरों का समावेश है, जबकि टॉप थ्री में विदर्भ के तीन शहर हैं। गर्मी के मामले में ब्रह्मपुरी के बाद चंद्रपुर पैंतालीस दशमलव दो, अकोला चौवालीस दशमलव छह क्रमशः दूसरे और तीसरे नंबर पर रहे। पंद्रह शीर्ष गर्म शहरों में तेरह भारत के हैं। मौसम विभाग की वेबसाइट में संबंधित तापमान की पुष्टि की गई है। मौसम विभाग ने बीस अप्रैल तक नागपुर सहित विदर्भ में भीषण गर्मी की चेतावनी जारी की थी। वहीं नागपुर में बीस और इक्कीस अप्रैल को बादल छाने और बारिश के आसार भी जताए जा रहे हैं। नागपुर में बुधवार को अधिकतम तापमान तिरालीस दशमलव दो डिग्री पर जा पहुंचा।
और एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि शादी का झांसा देकर लूटने वाले लुटेरों के एक गिरोह को पकड़ने में गेवराई पुलिस को सफलता हाथ लगी है। गेवराई तालुका के तलनेवाड़ी के एक दूल्हे लड़के के साथ धोखाधड़ी का मामला सामने आया था। शादी के आठ दिन बाद दुल्हन किसी काम को लेकर बाहर गई और उसके बाद वापस ही नहीं लौटी, जिसके चलते दूल्हे की शिकायत पर गेवराई थाने में दुल्हन समेत पांच लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया। इस मामले में पुलिस ने मुख्य सूत्रधार रामकिशन जगन्नाथ तपड़िया को गिरफ्तार करने में कामयाबी हासिल की है।
दिनांक बारा एप्रिल दोन हजार बावीस रोजी गेवराई पोलीस ठाणे येथे तक्रारदार नामे कृष्णा फरताळे, राहणार तळणेवाडी यांच्या तक्रारीवरून बनावट लग्न केले प्रकरणी चार आरोपितांविरुद्ध फसवणुकीचा गुन्हा दाखल करण्यात आला होता. सदर गुन्ह्याच्या तपासामध्ये मुख्य सूत्रधार रामकिसन जगन्नाथ तापडिया, राहणार शेवगाव यास दिनांक एकोणावीस एप्रिल रोजी अटक करण्यात आली असून त्याच्याकडे अशा प्रकारचे अजून काही लग्न, बनावट लग्न एजंट होऊन त्याने लावून दिले आहे का कसे, याबाबत पुढील तपास चालू आहे.
वक्त हो चला एक ब्रेक का, मिलते एक छोटे से ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree or diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, three sixty-five Gandhinagar, L A D College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Boss ने मीटिंग बुलाई।
क्या यार, आदमी की तकलीफ को तो समझो। बार बार उठो बैठो उठो बैठो।
जनाब, तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है। बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। Abhyuday piles laser hospital, Lohar Samaj Bhavan के पीछे, महापुष्प सोसाइटी, शताब्दी नगर चौक से मनीष नगर रोड, नागपुर। कॉल और विजिट करें W W W dot piles fistula cure dot com.
Break के बाद आपका स्वागत है। वहीं एक खबर नागपुर के मोमिनपुरा से। तहसील पुलिस थाना अंतर्गत आने वाले मोमिनपुरा गाइडलाइन क्षेत्र में बीते कुछ दिनों पहले एक संदिग्ध चार पहिया वाहन की डिक्की में मृत शव मिलने का सनसनीखेज मामला सामने आया था, जिसके चलते मौके पर पहुंची तहसील पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया था। वहीं अब इस मामले में पुलिस ने जांच करते हुए एक भिखारी पति पत्नी को गिरफ्तार करने में कामयाबी हासिल की है। साथ ही ये भी खुलासा हुआ है कि पति पत्नी ने मृतक कार्तिक हेमराज सेलोकर के सिर पर रॉड से वार कर हत्या कर दी थी।
कुछ दिन पहले मोमिनपुरा गाइडलाइन इलाके में एक वाहन की डिक्की में शव मिलने का मामला सामने आया था। अब इस मामले में जांच कर पुलिस ने मृतक की पहचान कर ली है। मृतक कलमना का रहने वाला है और उसका नाम कार्तिक हेमराज सेलोकर है। कार्तिक को कुछ दिन पहले बीमारी की वजह से मेयो अस्पताल में भर्ती कराया गया था। पुलिस को जांच के दौरान घटनास्थल से कुछ ही दूरी पर कपड़े मिले। परिजनों से इस बारे में पूछताछ करने पर उन्होंने बताया कि कपड़े मृतक के हैं, तो पुलिस ने यहां रहने वाले एक भिखारी दंपति से पूछताछ की। नासिर शेख वल्द मोहम्मद शफीर और उसकी पत्नी नसरीन शेख नासिर शेख ने किसी विवाद के चलते गुस्से में आकर कार्तिक के सिर पर रॉड से वार कर हत्या कर दी थी और फिर शव को कार में छिपा दिया था।
पंधरा चार वीसशे बावीस रोजी गार्डलाईन परिसरात एका काळ्या रंगाच्या शेवरलेट ऑप्ट्रा गाडीच्या डिक्कीमध्ये आम्हाला एक डिकम्पोज बॉडी मिळून आलेली होती.
सुमारे तीन ते चार दिवसाची डिकम्पोज बॉडी असल्यामुळं आणि बॉडीच्या अंगावर एकही कपडा किंवा एकही निशाण नसल्यामुळं संशयित बॉडी होती. त्याचं पोस्टमार्टम आम्ही केलेलं आहे आणि पोस्टमार्टमच्या ॲडव्हान्समध्ये म्हणजे prior to postmortem report head injury असं आम्हाला ओपिनियन मिळालं. आम्ही ते मृतकाची ओळख पटवण्याकरिता तसेच यात काही घातपाताचा प्रकार आहे का हा बघण्याकरिता आम्ही अनेक साक्षीदार तपासले. त्यातून मृतकाची ओळख ही आम्हाला प झालेली आहे. कळमण्याचा राहणारा हा मृतक आहे कार्तिक हेमराज सेलोकर, वय सदोतीस वर्ष, लक्ष्मीनगर, नवीन शीतलामाता मंदिरजवळ कळमना असं मृतकाचं नाव आहे. हा मेयो हॉस्पिटलमध्ये तारीख अकरा रोजी ॲडमिट होता. त्याला पोटाचा काविळीचा त्रास होता, तसंच तो दारू पिण्याच्या सवयीचा होता. तो मेयो हॉस्पिटलमध्ये उपचार चालू असताना तिथून निघून गेला होता आणि निघून जाताना त्याच्या सासूशी त्याचे तिथून निघून जाण्यासंबंधी वादविवाद झाले होते. घटनास्थळावर आम्हाला काही अंतरावर एक लोअर पॅन्ट आणि त्यामधले अंडर पॅन्ट असे कपडे मिळाले होते. ते कपडे आणि त्या कपड्याच्या लोअर पॅन्टच्या खिशात असलेले तीन सोन्याचे मणी ह्यावरून मयताच्या नातेवाईकांनी प्रेत त्यांचंच या त्यांचंच या मिसिंगचंच असल्याचं कन्फर्म केलं आहे. त्यावरून मृतकाची ओळख पटली आहे. गुन्ह्याच्या तपासादरम्यान आम्हाला त्या गार्डलाईन परिसरातच रेल्वे लाईनच्या पडक्या क्वार्टरमध्ये एक भिकारी नवरा पती पत्नी राहत होते. त्यांच्याकडे आम्ही जेव्हा तपास केला तेव्हा त्या तपासादरम्यान आणि इतर मिळालेल्या साक्षी पुराव्यावरून निष्पन्न झालेल्या साक्षीदारांच्या तपासावरून ह्या मृतकाशी मृतक जेव्हा मेयोमधनं निघून गेला तर तो भटकत फिरत होता आणि फिरता फिरता तो त्या ठिकाणी आला आणि मृतकांशी त्यांचा तत्कालीन त्याच ठिकाणी शिवीगाळ झाली, वादविवाद झाला आणि त्या वादविवादातून या आरोपी पती पत्नी, आरोपी आहे नासिर शेख वल्द मोहम्मद शफी वय पंचवीस वर्ष आणि नसरीन शेख नासिन शेख नासिर शेख वय पस्तीस वर्ष, या दोघांनी त्या झालेल्या शिवीगाळातून आणि रागाच्या भरात त्यांनी मृतकाला रॉडच्या साह्याने डोक्यात मारहाण केली आहे आणि मृतक बेशुद्ध झाल्यानंतर त्याला त्या डिक्कीमध्ये पुरावा नष्ट करण्याच्या हेतूने लपवलेला आहे. अशा प्रकारे हा गुन्हा उघडकीस आलेला आहे.
वादविवाद होण्यामागचं कारण काय होतं? कशामुळे हा वादविवाद झाला होता?
हा मृतक मृतक जो आहे हा भटका भटका होता आणि तो त्या ठिकाणी गेला आणि त्या ठिकाणी जाऊन त्याने घरात शिरण्याचा, त्या रूममध्ये शिरण्याचा त्याने प्रयत्न केला. त्यावरून त्यांच्या ह्या नासिरमध्ये आणि मृतकामध्ये शिवीगाळ झाली आणि तो शिवीगाळाचा वाद वाढत गेला आणि त्या वादातूनच पुढे त्याला मारलं आहे.
पुलिस ने इस मामले में दोनों को गिरफ्तार कर लिया है और आगे की कार्रवाई की जा रही है। रोशन बोकड़े के साथ Disha Hatwar, V K B news.
Crime branch के अपर पुलिस आयुक्त सुनील फुलारी सहित तीन I P S अधिकारियों का तबादला किया गया है। सुनील फुलारी को बतौर विशेष पुलिस महानिरीक्षक पुणे के मोटर वाहन विभाग में भेजा गया। मूलतः नागपुर के निवासी फुलारी सितंबर दो हज़ार बीस से नागपुर में तैनात है। उनके स्थान पर उस्मानाबाद के पुलिस अधीक्षक नीवा जैन पदोन्नत होकर बतौर अपर पुलिस आयुक्त दक्षिण प्रादेशिक विभाग में आ रही है। श्रीमती जैन दो हज़ार आठ बैच की I P S अफसर है। आर्थिक शाखा के उपायुक्त डॉक्टर अक्षय शिंदे को उस्मानाबाद का पुलिस अधीक्षक बनाया गया है। जोन पांच के उपायुक्त मनीष कलवनिया को औरंगाबाद ग्रामीण के पुलिस अधीक्षक की कमान सौंपी गई है। श्रीमंत दगड़ूशेठ हलवाई लोक गणपति ट्रस्ट और सुवर्ण युग तरुण मंडल ने संयुक्त रूप से श्री दगड़ूशेठ हलवाई गणपति मंदिर में मोगरा महोत्सव का आयोजन किया है। मंदिर में पुणे के लोगों को भारतीय वारकरी मंडल के वसंत उच्च भजन के साथ साथ गुलाब, गेंदा, लिली और मोगरा जैसे फूलों से सजाया हुआ मंदिर, सभा मंडप और साथ ही साथ मुकुट, सुंदर भूषण और फूलों की माला से सजे गणनारायण के सुंदर रूप को भी देखने को मिला। इस अवसर पर समृद्ध दगड़ूशेठ हलवाई गणपति मंदिर में वसंतवती मोगरा उत्सव के अवसर पर गणराय को पचास लाख सुगंधित फूलों का पुष्प चढ़ाया गया।
जय गणेश. आज श्रीमंत दगडूशेठ हलवाई गणपती बाप्पांच्या मंदिरामध्ये अत्यंत विलोभनीय अशी नयनरम्य फुलांची सजावट केलेली आहे. मोगरा महोत्सव आज साजरा होतोय. आपल्याला माहिती आहे, प्रतिवर्षी आपण चैत्र महिन्यामध्ये कृष्ण पंचमीला हा महोत्सव साजरा करतो. ह्या आत्ताच्या काळामध्ये उन्हाची काहिली खूप वाढलेली असते आणि त्या उन्हाचा दाह शमवण्यासाठी बाप्पांना चंदन उटीचं लेपन केलं जातं आणि उटीचं भजन देखील आपण करतो. आणि बाप्पांना अर्घ्य म्हणून या आत्ताच्या काळामध्ये जी सुवासिक फुलं येतात, विशेषतः मोगरा, चाफा, जाईजुई अशी पन्नास लाख फुलांचं अर्घ्य हे मोरयाच्या चरणी समर्पित केलेलं असतं, जेणेकरून या उन्हाची काहिली ही थांबावी, कमी व्हावी, सुसह्य व्हावी आणि आगामी येणारा जो काळ आहे तो उत्तम पर्जन्याचा असावा अशी प्रार्थना समस्त भक्तांच्या वतीने आपण गणरायांच्या चरणी केलेली असते. त्यामुळं आजच्या दिवसाचं औचित्य हे विशेष आहे. अत्यंत मनोहरी सजावट आपण बघतोय. याच्या जवळजवळ चार राज्यांमधनं ही फुलं आपण आणलेली आहेत. जवळजवळ शंभर कारागीर हे करण्यासाठी त्यांनी श्रम घेतलेले आहेत आणि आपल्याला बाप्पांच्या अत्यंत विलोभनीय रूपाचा आस्वाद, आनंद या ठिकाणी घेता येतोय. धन्यवाद. जय गणेश.
अब एक खबर ऐसी है जो थोड़ी सी निराश करने वाली है, क्योंकि सबको पसंद आने वाले प्रिय हापुस आम ने बाजार में प्रवेश कर लिया है। कोकण और कर्नाटक से हापुस आम महात्मा फुले मंडई क्रॉफर्ड मार्केट में पहुंचे हैं। हालांकि हर साल की तुलना में आम की आवक कम होने की वजह से आम की कीमतों में तेजी आई है। नतीजा ये रहा कि बाजार में आम खरीदने के लिए लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी। आम के भाव पाँच से छह हजार से सीधा सात से आठ हजार हो गए हैं और रेट एक हजार से दो हजार प्रति दर्जन है। हापुस उत्पादक जिले में बेमौसम बारिश से बागों को नुकसान पहुंचा है। नतीजतन आम अधिक महंगे हो गए हैं और उपभोक्ताओं द्वारा कम आम खरीदे जा रहे हैं। ये जानकारी आम विक्रेताओं ने दी है।
आंब्याची आवक कमी आहे, त्याच्यामुळं बाजार वाढलेले आहे आणि एक तारखेनंतर थोडा आंब्याचा आवक जास्ती होणार, बाजार कमी होते.
हां,
डझनचे भाव काय आहेत आणि पेटीचे भाव काय आहेत?
अहो पेटी आता सात ते आठ हजार रुपये पाच डझन, सहा डझन, आणि डझनचे बाजार आहेत आता हजार रुपयापासून दोन हजारापर्यंत.
ग्राहकांचा काय प्रतिसाद आहे?
हा,
ग्राहकांचा काय प्रतिसाद आहे? घेत आहेत जास्त का मागणी कमी झाली?
नाही, माल कमी आहे एकदम.
यावेळेला हापूस आंब्याची आवक कमी असल्यामुळं पाऊस पाणी रत्नागिरी, देवगड ह्या जिल्ह्यामध्ये पाऊस चालू आहे, ते त्यामुळे अवघड पिकाची नुकसान भरपूर झालेली आहे आणि शेतकऱ्यांची पण नुकसान झालेली आहे. तरी पण दुसऱ्या बाराला आंबे भरपूर येतील आणि सध्याची पहिली खरेदी महाग असल्याकारणाने आंबा स सध्या बाजारात महाग विकला जात आहे आणि इथून पुढे आंबा सगळ्या गरीब जनतेला खायला भेटेल अशी मी अपेक्षा करतो.
ग्राहकांचा काय प्रतिसाद आहे? ग्राहकांचा काय प्रतिसाद आहे?
गिरायकांचा परिस्थिती साथ पण कमी आहे. महागाई जास्त असल्यामुळे गिराईक थोडंसं कमी येत आहे.
तो VKB प्राइम टाइम में अभी इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB News. नमस्कार।